So hi guys, welcome back to our YouTube channel and welcome to my new video. आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं NIFTY BANKNIFTY के ऊपर कल के लिए हमारे क्या व्यूज रहेंगे, सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल क्या रहेगा, आज क्या क्या हुआ है मार्केट में और आगे आने वाले सेशंस में और क्या क्या हो सकता है, इन सब के ऊपर आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। तो जो भी लोग इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं उन लोगों को मैं बताना चाहूंगी, मैं इस चैनल पे NIFTY BANKNIFTY के ऊपर वीडियो रेगुलरली अपलोड करती हूँ। साथ ही आपको मेरे चैनल के ऊपर एजुकेशनल वीडियोस, स्टॉक एनालिसिस के ऊपर वीडियोस मिलते रहेंगे। तो अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लो और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दो ताकि आगे आने वाले वीडियोस की जानकारी आपको सही से आती जाए। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल की मेंबरशिप ज्वाइन नहीं की है तो जल्दी से ज्वाइन कर लो। चैनल मेंबरशिप के अंदर आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट्स मिलते हैं। एक्स्ट्रा बेनिफिट्स में क्या मिलता है तो देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल आपको स्टॉक रिकमेंडेशंस मिलता है, साथ ही एजुकेशनल वीडियोस मिलते हैं कैंडलस्टिक पैटर्न के ऊपर, फिबोनाची रिट्रेसमेंट जैसे कि टेक्निकल एनालिसिस के ऊपर, और आपके क्वेरीज का आपको अर्ली रिप्लाई मिलता है। यहाँ तक कि अगर आप प्लेटिनम मेंबरशिप लेते हो तो आपको मेरा पर्सनल व्हाट्सएप कॉन्टैक्ट मिलता है। साथ ही मैं वहाँ पे आपको पर्सनली गाइड करती हूँ NIFTY BANKNIFTY के लिए, और आपको डेली एक प्रीपेड चार्ट मिलेगा, साथ ही बाय और सेल लेवल्स मिलते हैं every day for next day के लिए। तो ये सारे के सारे बेनिफिट्स आपको मेंबरशिप के अंदर मिलते हैं। तो जो भी लोग सीखने में इंटरेस्टेड हैं वही मेंबरशिप ज्वाइन कीजिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक जो है वो मिल जाएगी। वही अगर आप देखोगे तो सब्सक्राइब बटन के बाजू में आपको एक और आइकॉन दिखेगा ज्वाइन बटन करके, तो वहां से भी आप चैनल मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो। अगर आप यूट्यूब के थ्रू चैनल मेंबरशिप लेने वाले हो तो आपके पास क्रेडिट कार्ड होना जरूरी है। अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड नहीं है और फिर भी आपको मेंबरशिप लेनी है तो उसके लिए भी मैंने एक सॉल्यूशन निकाला हुआ है। तो ये सिर्फ प्लैटिनम मेंबरशिप के लिए है। अगर आपको प्लैटिनम मेंबरशिप लेनी है तो डायरेक्टली क्यूआर कोड स्कैन करके आप मुझे पैसे भेज सकते हो और मुझे व्हाट्सएप नंबर आपका मेल कर दो, और क्यूआर कोड आपको मेरे TELEGRAM चैनल के ऊपर और यूट्यूब कम्युनिटी पे मिल जाएगा। और आपका व्हाट्सएप नंबर मुझे देना मत भूलना। किसी ने तो मुझे प्लैटिनम मेंबरशिप ली है यूट्यूब पे, लेकिन व्हाट्सएप नंबर अभी तक नहीं दिया है, तो जल्दी से मुझे मेल कर दो अपना व्हाट्सएप नंबर ताकि मैं आपको मेरे व्हाट्सएप के कॉन्टैक्ट में ऐड कर सकूं। सो I hope कि आपके सारे डाउट्स क्लियर होंगे मेंबरशिप के बारे में। तो अभी जैसे आपको ठीक लगता है, जो मेंबरशिप आपको ठीक लगती है वो मेंबरशिप आप ले सकते हो। सो, अभी हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो nifty के साथ। तो देखिए, मैंने इस कैंडल के समय कहा था कि निफ्टी यहाँ से एक बारी बाउंस बैक कर सकता है और निफ्टी अभी भी निफ्टी के अंदर उतनी स्ट्रेंथ है कि वो 16,000 की तरफ जा सके, 16,000 के जोन में जा सके और यहाँ पे चांसेस है निफ्टी के बाउंस बैक लेने के। और नेक्स्ट डे ही निफ्टी ने हमें यहाँ पे बाउंस बैक दिखाया था, एक पॉजिटिव कैंडल फॉर्म की थी। और इस टाइम पे मैंने भी बोला था कि अगर ये पॉजिटिव कैंडल निफ्टी होल्ड रखता है, इस लेवल के ऊपर निफ्टी होल्ड हो जाता है, तो यहाँ से निफ्टी हमें 15,800 के तरफ बढ़ता हुआ दिखाई देगा। कल के लाइव सेशन में भी मैंने ये बात कही हुई थी कि कल निफ्टी चांसेस है, अगर गैप अप ओपनिंग होती है तो जो भी गेन है वो लेके लेके निकल लो, ज्यादा के लिए रुकोगे तो कुछ भी हाथ में नहीं आएगा। फिलहाल निफ्टी ने 800 के ऊपर की क्लोजिंग हमें दी है, तो मैंने जैसे आपको कहा था कि निफ्टी अगर 800 के ऊपर स्टेबल हो जाता है तो हम लोग निफ्टी को 16,000 और 16,100 के जोन में बढ़ते हुए देख सकते हैं। तो अगर निफ्टी यहाँ पे क्लोजिंग बेसिस के ऊपर होल्ड हो जाता है 800 के ऊपर, तो यहाँ से निफ्टी फिर से एक बारी ये लेवल 900 के ऊपर सस्टेन होने के लिए ट्राई करेगा, क्योंकि एक दो तीन बारी निफ्टी ने ऑलरेडी ट्राई कर लिया है। अभी चांसेस है 900 के ऊपर सस्टेन होने के, और अगर 900 के ऊपर सस्टेन हो जाता है तो डेफिनेटली निफ्टी हमें 16,100 के तरफ बढ़ता हुआ दिखाई दे सकता है। तो अभी हम लोग फर्स्ट ऑफ ऑल एक बार ऑप्शन चेन एनालिसिस कर लेते हैं। तो कॉल साइड में देखें सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट जो बना हुआ दिखाई दे रहा है वो 16,000 के लेवल के ऊपर दिखाई दे रहा है। वही आज सबसे ज्यादा राइटिंग भी हमें इसी लेवल के ऊपर दिखाई दे रही है। तो यहाँ से चांसेस है निफ्टी के 16,000 के तरफ बढ़ने के, क्योंकि 800 का रेजिस्टेंस फिलहाल तो पार कर लिया है। अभी बीच में 900 के ऊपर अगर निफ्टी सस्टेन हो जाता है तो डेफिनेटली हमारा नेक्स्ट टारगेट 16,000 और 16,100 का लेवल ही रहेगा। वही पुट साइड में देखें तो सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट कहाँ पे बना हुआ है, तो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट जो बना हुआ हमें दिखाई दे रहा है वो 15,700 के ऊपर दिखाई दे रहा है। वही पुट साइड में सबसे ज्यादा राइटिंग कहाँ पे हुई है तो 15,700 से लेके 15,850 के ऊपर हमें सबसे ज्यादा राइटिंग जो है वो यहाँ पे दिख रही है। और आज निफ्टी फिलहाल 800 के ऊपर सस्टेन हो चुका है। तो यहाँ पे निफ्टी के लिए important support first of all रहेगा 800 का लेवल। अगर ये ब्रेक होगा तो निफ्टी 600 और 700 के सपोर्ट जोन में बढ़ता हुआ हमें दिखाई दे सकता है। तो यहाँ पे मैंने पहले भी आपसे कहा हुआ था कि जब तक निफ्टी 600-700 के ऊपर चल रहा है, निफ्टी ज्यादा डाउन साइड के लिए नहीं जाएगा। इस जोन में आएगा जरूर, लेकिन इस जोन को तोड़ना इतना आसान नहीं है और अगर तोड़ता भी है तो भी कोई बड़ी बात नहीं है। डाउन साइड के लिए 400-500 का लेवल है। तो निफ्टी के लिए फिलहाल शॉर्ट टर्म के लिए अगर हम लोग देखें तो निफ्टी का व्यू बुलिश ही है और निफ्टी के अंदर अभी भी उतनी स्ट्रेंथ है 16,000 और 16,100 के तरफ जाने की, ये मैं कहूंगी। और मैंने पिछले वीडियो में भी कहा था कि अगर आपको एक डिप मिलती है तो आप बाइंग के लिए जा सकते हो। अगर यहाँ पे निफ्टी आपको 15,750, 700 के तरफ मिलता है तो जरूर जाइए बाइंग के लिए। 800, 850 के तरफ आपका टारगेट रहेगा। अगर आप अपसाइड के लिए ज्यादा का टारगेट रखोगे तो कोई चांसेस नहीं है, क्योंकि जितना आपको मिल रहा है उतना लेके निकल जाओ। मार्केट का कुछ भी भरोसा नहीं है, कब कहाँ से यू टर्न ले ये हमें भी नहीं पता है। तो हम लोग सिर्फ एनालिसिस कर सकते हैं, हम लोग सिर्फ देख सकते हैं चार्ट और ऑप्शन चेन डेटा और पॉसिबिलिटीज बता सकते हैं। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा ऑप्शन चेन डेटा। तो अभी चलते हैं चार्ट के ऊपर। तो आज की ओपनिंग हुई थी 15,793 के पास, वहां से निफ्टी ने लो किया था 15,762 का, यानी कि 760 का सपोर्ट निफ्टी ने अच्छे से होल्ड रखा और वहां से हमें कंटिन्यूअस अप मूव निफ्टी ने आज दिखाया हुआ है और हाई किया था 15,845 का, यानी कि 850 का अभी रेजिस्टेंस पार नहीं हुआ है। लेकिन अगर देखें पूरे सेशन की बात करें आज के, तो आज पूरा दिन निफ्टी हमें 800 के ऊपर ज्यादा टाइम रुकता हुआ दिखाई दिया। ज्यादा से ज्यादा टाइम आप कह सकते हो दिन भर भी, तो दिन भर भी निफ्टी आज हमें 800 के ऊपर सस्टेन होता हुआ दिखाई दिया। तो ये एक पॉजिटिव साइन रहेगा। अगर निफ्टी कल भी ऐसे ही 800 का लेवल होल्ड रखता है तो कल ही निफ्टी हमें 880 और 900 के तरफ बढ़ता हुआ फिर दिखाई दे सकता है। सो यहाँ से इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस की बात करें तो देखिए फर्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा यहाँ से 15,810 का लेवल। अगर निफ्टी इस लेवल से नीचे ट्रेड करता है, इस लेवल से नीचे हमें एक, एक या फिर दो बेरिश कैंडल दिखती है, तो यहाँ से निफ्टी हमें 15,760 के सपोर्ट की तरफ जाता हुआ दिखाई देगा। अगर ये सपोर्ट ब्रेक होता है तो डाउनसाइड के लिए 15,710 का नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा। अपसाइड की बात करूं तो अपसाइड के लिए अगर निफ्टी 15,850 के ऊपर सस्टेन हो जाता है 30 से 40 मिनट के लिए। तो यहाँ से निफ्टी हमें फर्स्ट ऑफ ऑल 15,880 के तरफ बढ़ता हुआ दिखेगा, दिखेगा और अगर 880 भी निफ्टी होल्ड रखता है तो यहाँ से नेक्स्ट टारगेट 15,910 का लेवल रहेगा। तो ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल्स हैं जो आपको आपके चार्ट के ऊपर मार्क करने हैं ताकि आपको ट्रेडिंग के वक्त डेफिनेटली हेल्पफुल हो सके। और कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे पूछ सकते हो, मैं आपको आंसर कर दूंगी। और एवरीडे लाइव मार्केट में मैं सपोर्ट रेजिस्टेंस के लेवल्स TELEGRAM चैनल के ऊपर अपडेट कर देती हूँ, तो अगर आपने मुझे वहां पे अभी तक फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से कर लो। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में TELEGRAM चैनल की लिंक आपको मिल जाएगी। तो अभी हमने बात की निफ्टी के लिए, तो अभी बात करते हैं निफ्टी बैंक के लिए। तो निफ्टी बैंक की क्लोजिंग कहाँ पे आई हुई है, तो 35,212 के पास निफ्टी बैंक आज बंद हुआ है। तो निफ्टी के जैसे ही निफ्टी बैंक ने भी इस लेवल से हमें एक यू टर्न दिखाया हुआ है, एक बाउंस बैक दिखाया हुआ है और आज फिर से 35,000 का लेवल निफ्टी बैंक ने क्लोजिंग बेसिस के ऊपर होल्ड रखा है। तो बहुत टाइम के कंसोलिडेशन के बाद फाइनली निफ्टी बैंक के अंदर आज हमें थोड़ी तेजी जो है वो दिखाई दी। 400 पॉइंट्स चढ़कर निफ्टी बैंक बंद हुआ है। तो अभी भी अपसाइड के लिए ये लेवल देखना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर इस बारी निफ्टी बैंक इस लेवल को तोड़ने में कामयाब हो जाता है तो निफ्टी बैंक हमें 36,000, 36,500 तक तो डेफिनेटली जाता हुआ दिखाई दे सकता है। तो इस लेवल के ऊपर एक स्ट्रॉन्ग पॉजिटिव कैंडल बननी चाहिए और नेक्स्ट डे पे भी एक स्ट्रॉन्ग पॉजिटिव कैंडल बननी चाहिए। डबल कंफर्मेशन मिलना यहाँ पे बहुत जरूरी है क्योंकि पहले भी निफ्टी बैंक ने ट्राई किया था इस लेवल को पार करने के लिए, लेकिन नहीं हो पाया। तो दो दिन के लिए अगर निफ्टी बैंक इस लेवल के ऊपर सस्टेन हो जाता है क्लोजिंग बेसिस के ऊपर, तो ही यहाँ पे अपसाइड के पॉसिबिलिटीज रहेंगे। वही ऑप्शन चेन डेटा अगर देखें तो सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट कॉल साइड में कहाँ पे बना हुआ है, तो हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट 36,000 के ऊपर है, सेकेंड हाईएस्ट 35,500 के ऊपर है। वही कॉल साइड में आज सबसे ज्यादा राइटिंग हुई है 36,000 के ऊपर, तो अपसाइड के लिए कॉन्ट्रैक्ट्स की बिल्डअप हमें यहाँ पे दिखाई दे रही है। तो ये एक अच्छी बात रहेगी। निफ्टी, निफ्टी हमें, निफ्टी बैंक हमें यहाँ पे 36,000 के तरफ बढ़ता हुआ दिखाई दे सकता है और इतने लोगों को ये श्योरिटी है कि निफ्टी बैंक के अंदर हमें एक तेजी जो है वो दिखाई दे सकती है। वही पुट साइड में अगर देखें सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट बना हुआ है 35,000 के ऊपर और सेकेंड हाईएस्ट बना हुआ है 34,500 के ऊपर। वही पुट साइड में सबसे ज्यादा हमें राइटिंग कहाँ पे दिख रही है, तो हमें सबसे ज्यादा आज राइटिंग दिख रही है 35,000, 35,100 एंड 200 के ऊपर। तो आज निफ्टी बैंक इस वजह से हमें 35,000 का लेवल होल्ड रखता हुआ दिखाई दिया। तो अभी यहाँ पे इंपॉर्टेंट रहेगा 35,000 का लेवल निफ्टी बैंक अच्छे से होल्ड रखे। इंट्राडे में भी अगर आज देखें तो निफ्टी बैंक ने 35,000 का लेवल अच्छे से होल्ड रखा हुआ था और अभी अगर फिर से ये लेवल ब्रेक होता है तो निफ्टी बैंक हमें और ज़्यादा डाउनसाइड के लिए जाता हुआ दिखाई दे सकता है। अदरवाइज निफ्टी बैंक हमें 36,000 के तरफ बढ़ता हुआ दिखाई देगा। ऑप्शन चेन डेटा हमने देख लिया है, चलते हैं चार्ट के ऊपर। सो, ओपनिंग हुई थी आज 35,000 के ऊपर ही और निफ्टी ने, निफ्टी बैंक ने वहां से लो किया था 34,926 के पास और फिर 35,000 का level throughout the session Nifty bank ने आज होल्ड रखा हुआ है और हमें हाई दिया था 35,234 के पास। तो यहाँ से आगे की अगर बात करें नेक्स्ट सेशन की, तो देखिए फर्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा 35,150 का लेवल। अगर ये ब्रेक होगा तो 35,050 का नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट रहेगा। अपसाइड की बात करूं तो अपसाइड के लिए फर्स्ट रेजिस्टेंस रहेगा यहाँ से 35,280 का लेवल। अगर निफ्टी बैंक इस लेवल के ऊपर सस्टेन कर लेता है, पॉजिटिव कैंडल फॉर्म होती है 15, 20, 30 मिनट के लिए निफ्टी बैंक पॉजिटिव ही रहता है इस लेवल के ऊपर, तो यहाँ से निफ्टी बैंक हमें 35,410 एंड 35,600 के तरफ बढ़ता हुआ दिखाई दे सकता है। सो ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल से निफ्टी बैंक के लिए। तो जो भी लेवल्स बताए हैं अपने चार्ट के ऊपर मार्क कीजिएगा, आपको ट्रेडिंग के वक्त डेफिनेटली हेल्पफुल होगा। और कुछ भी डाउट रहेगा तो आप मुझे पूछ सकते हो, मैं आपको आंसर कर दूंगी। और एक इम्पॉर्टेंट बात यह है कि अगर आपको एक फ्री डीमैट अकाउंट खोलना है, साथ ही एक अच्छे ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म के ऊपर, वही अगर आपको वहाँ पे कुछ टिप्स मिले इंट्राडे के लिए, लॉन्ग टर्म के लिए, स्टॉक्स के ऊपर कुछ टिप्स मिले तो और भी बढ़िया बात रहेगी। तो ये सारे फीचर्स जो है वो Angel Broking हमें दे रहा है और Angel Broking के थ्रू अपना अकाउंट अगर आपको ओपन करना है तो नीचे बॉक्स में लिंक मैंने आपको प्रोवाइड कर दी है। सो, आज के लिए इस वीडियो के लिए बस इतना ही था। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक लाइक ज़रूर कर देना। वीडियो अगर बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है तो शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ। जिनको भी ये वीडियो यूजफुल है उन सबके साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना और उन सबको कहना इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। So thank you very much for watching this video. मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and trade carefully.